मुगलसराय स्टेशन पर चेकिंग के दौरान जीआरपी ने दो युवकों को दो करोड़ की करेंसी के साथ गिरफ्तार किया है। युवक अब दुरंतो से दिल्ली जा रहे थे। पकड़े गए युवक बिहार के बांका जिले से ट्रेन में सवार हुए थे। युवकों के पास से करेंसी से संबंधित कोई दस्तावेज नहीं मिले हैं। पुलिस ने करेंसी को कब्जे में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है।
ये दुरंतो ट्रेन से दो लोग पकड़े गए हैं जिनके पास करीब दो करोड़ रुपया कैश है और इनकम टैक्स की टीम आ गई है। अब अग्रिम कार्रवाई इनकम टैक्स विभाग के अनुसार की जाएगी।
क्या इनके पास जो नोट है वो किस किस शक्ल में है?
ये कुछ ज़्यादातर पाँच सौ रुपए के नोट हैं, कुछ दो हज़ार के नोट हैं और ये पैसा रखने का और ले आने का कुछ प्रमाण नहीं दे पा रहे हैं।
इनके पास कोई कागजात नहीं है।
नहीं, इनकम टैक्स विभाग आ गया है, अब पैसा सीज किया जा रहा है, इनके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
क्या कार्रवाई कर रहे हैं सर? क्या पूछताछ में बताया है लोग कहाँ लेके जा रहे थे पैसा?
ये बांका से चले थे बिहार से और दिल्ली लेके जा रहे थे, लेकिन कुछ स्पष्ट नहीं बता पा रहे हैं किसका पैसा है, क्या पैसा है। बाकी डिटेल इन्वेस्टिगेशन इनकम टैक्स विभाग द्वारा की जाएगी।
जीआरपी और आरपीएफ की टीम संयुक्त रूप से मुगलसराय रेलवे स्टेशन और ट्रेनों में चेकिंग कर रही थी। रात 10 बजे के लगभग प्लेटफॉर्म संख्या 6 पर हावड़ा से नई दिल्ली जा रही दुरंतो एक्सप्रेस ट्रेन पहुंची। टीम के सदस्य ट्रेन में चेकिंग कर रहे थे कि इसी दौरान एसी कोच ए वन के सीट संख्या पाँच और छह पर एक बैग मिला। बैग की तलाशी लेने पर 500 और 2000 रुपए की गड्डियां बरामद हुई। चंदौली से प्रदीप शर्मा की रिपोर्ट, Punjab केसरी टीवी।